हेलो एवरीवन, कैसे हैं? मैं anujkumar Singh, most welcome in Shiksha Dham. और आज का वीडियो क्यों बनाया गया है, BCom honours फिफ्थ सेमेस्टर में, BCom honours फिफ्थ सेमेस्टर में अभी अभी आपने फोर ख़त्म किया है। फिफ्थ सेमेस्टर में कौन-कौन से सब्जेक्ट चूज़ करने हैं, किस तरीके से होगा, वो सारी डिस्कशन इसमें करने वाले हैं। काफ़ी बच्चे कह रहे थे कि सर फिफ्थ सेमेस्टर का बता दो टेंटेटिव क्या सब्जेक्ट लेना चाहिए, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं पूरा डिटेल बता दूंगा, कौन सा आगे हेल्प करेगा नहीं करेगा, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो मैंने पहले ही आपके सामने पांच सब्जेक्ट, जो आपके चार सब्जेक्ट है वो लिख लिए हैं। देखिए, एक तो आपका कोर सब्जेक्ट होता है, कोर के अंदर आपको चॉइसेस नहीं होती, चाहे बच्चा रेगुलर का हो, चाहे बच्चा sol का हो, चाहे बच्चा नॉन कॉलेज में तो है ही नहीं, खैर। तो उस सब्जेक्ट में दो कोर सब्जेक्ट है। पहला सब्जेक्ट है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, जो कि सिंपली ये इकोनॉमिक्स है। ये क्या है हमारा एक तरीके से इकोनॉमिक्स। मैं आपको बताता जाऊंगा, आप पहले इसके अंदर तो देखो चॉइस नहीं है तो इसमें तो कुछ बताना ही नहीं, आपको लेना ही लेना है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट, तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट और इसके अंदर चॉइस नहीं है तो इसमें आपसे मेरे तो, मेरे से तो कोई क्वेश्चन हो ही नहीं सकता आपका कि सर इसमें से क्या पढ़ें, ठीक है ना। बाकी आपके क्वेश्चन जो है इन दोनों में से, सर इस तीनों में से क्या लेना चाहिए, इस चारों में से क्या लेना चाहिए, like इस तरीके से। मैनेजमेंट अकाउंटिंग है एक तो। अब एक चीज मैं बता दूं, रेगुलर कॉलेज के अंदर बच्चों को मैनेजमेंट अकाउंटिंग और एफएम कंपलसरी करा हुआ है। रेगुलर कॉलेज में एक तो ये सब्जेक्ट मिलेगा, एक ये मिलेगा और एक ये मिलेगा, उसमें चॉइस ही नहीं दी। तो जो चॉइस वाले होते हैं ना, वो कॉलेज टू डिफरेंट कॉलेज पे डिपेंड करता है कि इसमें से कौन सा सब्जेक्ट वो दे रहे हैं। ऐसा नहीं कि इन सारे में से आपको एक चूज करना है, पहली बात। दूसरी बात, sol वाले भी ऐसे नहीं करेंगे कि चारों में से कोई एक देंगे, कोई भी हो सकता है, हर बच्चे के पोर्टल के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग मिलेगा उसको। तो management accounting, behave, organisation behaviour, micro economics, sorry macro economics और एंटरप्रेन्योरशिप। अब मैं सिंपल सी बात कहूंगा कि अब मेन मोटिव आता है सर हमें कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। अब यहाँ पे अगेन मैं कहूँगा दो तरीके के बच्चे हो सकते हैं सर। दो तरीके के कौन से बच्चे होंगे, जो कि ग्रेजुएशन के बाद स्टडी नहीं करेंगे, और एक बच्चा होगा जो ग्रेजुएशन के बाद आगे एम कॉम करेंगे या सीए करेंगे या एमबीए करेंगे या फर्दर कॉमर्स से रिलेटेड एक्टिविटी करने वाले हैं। तो उनको चूज़ करना चाहिए मैनेजमेंट अकाउंट, क्योंकि वो वहाँ पे काम आएगा आपका। समझ में आई बात? उनको मैनेजमेंट अकाउंट ही चूज़ करना है जो कि आगे काम आने वाला है। तो सर जो बच्चे नहीं करना चाहते हैं, अगर उसको ऑप्शन मिल जाए तो क्या ले, तो मैं सिंपल सी बात करूंगा, वो इकोनॉमिक्स ले ले, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर ले ले, एंटरप्रेन्योरशिप। पहले आप स्टडी मटेरियल पढ़ा हुआ है, रेगुलर का स्टूडेंट है तो रेगुलर के लाइब्रेरी से पता करिए क्या सब्जेक्ट है, sol का स्टूडेंट है तो आप जाइए डाउनलोड करिए आपका स्टडी मटेरियल, उससे एक बार पढ़ लीजिए, रफली आइडिया लीजिए, तब चूज़ करिए आप। बाकी मैं अगर इसमें से कहूँ तो ज़्यादा जो आसान होगा वो आपका ये दोनों सब्जेक्ट थोड़ा आसान हो सकता है। बाकी मैं प्रायोरिटी दूंगा मैनेजमेंट अकाउंटिंग लीजिए, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है जिसमें स्कोर भी कर सकते हो और आगे फ्यूचरिस्टिक भी काम आएगा।
अब आ जाते हैं तीसरे, सर इसमें से कौन सा चूज करें? एक है कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग। देखिए जिस बच्चे ने कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग वही बच्चा चूज करे जिस बच्चे ने तीसरे सेमेस्टर के अंदर टैक्स पढ़ा हो डिटेल में, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी। दिक्कत ये होगी कि जिसको टैक्स अच्छे से आता है तीसरे सेमेस्टर वाला, वही इसको अच्छे से कर पाएगा, नहीं तो पूरा परेशान रहेगा। कोचिंग भी आपको नहीं मिलने वाला, स्टडी मटेरियल चलो टेन ईयर वगैरह मिल जाएगा, लेकिन कोचिंग नहीं मिलने वाला। Financial market, again financial market marketing से रिलेटेड है, एडवर्टीजमेंट भी मार्केटिंग से है, स्टैट्स आपका स्टैटिक्स जैसे कि आपका जो मैथ्स और स्टैट्स अलग अलग होते हैं उस तरीके से। तो सर इसमें से क्या चूज करना चाहिए? मैं कहूँगा कि अगर आपको सही से करें तो इसमें से ये वाला सब्जेक्ट चूज कर ले। कौन सा? एडवर्टीजमेंट। थियोरेटिकल है, आराम से पढ़ के आप पास हो जाओगे, स्कोर कर लोगे। जिस बच्चे का मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट है, आगे मैथमेटिक्स में कुछ करने का सोच रहे हैं, वो चूज करेंगे क्या? Stats, business stat. Corporate tax planning वो चूज कर ले जिन्होंने तीसरे सेमेस्टर में अच्छे से टैक्स पढ़ा है। जो बच्चे सीए कर रहे हैं, टैक्स का अच्छे से पढ़ रखा है, तो वो हमेशा corporate accounting, corporate tax planning choose करें, क्योंकि उनको ज़्यादा मेहनत नहीं करना, बस ओवरव्यू ओवरव्यू करना है, सारे कॉन्सेप्ट सारे प्रोविजंस वही आएंगे, ठीक है ना। जिसने पढ़ रखा है, जो बच्चा सीए कर रहा है, वो तो ये चूज कर ले, इजीली हो जाएगा, कोई ज़्यादा मेहनत हार्ड वर्किंग नहीं है। जिसने नहीं पढ़ रखा तो बिल्कुल भी ना देखें इसको। तो बस मुझे आपको आज यही बताना था कि कुछ ये आपके सब्जेक्ट्स है सेमेस्टर फाइव के अंदर, b.com honours के अंदर, जो कि आपको चूज करना चाहिए। कोर में से कोई ऑप्शन नहीं है, बाकी इसमें से मैनेजमेंट अकाउंटिंग चूज करिए, आपको आगे काम आएगा। और इसमें से आपके ऊपर डिपेंड करता है आपने पहले क्या पढ़ा है। अगर कुछ समझ में नहीं आया, एडवर्टीजमेंट चूज करिए, थोड़ा सा सिंपल सब्जेक्ट है, पढ़ के हो जाएगा। अब रही बात, एक छोटी सी अनाउंसमेंट इसके साथ ये भी कहूँगा कि मैंने डाला था अपने एप्लीकेशन पे, जो बच्चे मेरे से पढ़ रहे हैं एप्लीकेशन पे, एप्लीकेशन कौन सा, डिस्क्रिप्शन में लिंक शिक्षा धाम का, टेलीग्राम का, सारी चीज़ें मैं डाल के रख रखा है मैंने। तो एफएम का बैच स्टार्ट होने जा रहा है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का कब बैच स्टार्ट होगा? 20 तारीख से स्टार्ट मैं करने वाला हूं और सुबह साढ़े सात बजे की क्लास होगी। मॉर्निंग में सेवन थर्टी की क्लास होगी या फिर सेवन ओ क्लॉक क्लास होगी। सर इतनी जल्दी क्यों पढ़ा रहे हो? मैं सिंपल सी बात करूं, हमारे पास पांच महीने हैं, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, पांच महीने हैं। तो पांच महीने में हम अल्टरनेटिव डेज पे क्लास लेके और स्लो स्टडी और अच्छी स्टडी करेंगे हम, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का कहना था कि जैसे कि आप लोगों का कॉस्ट का पेपर हुआ, सर आपने जो कराया उसमें से बहुत जैसे कि कुछ पार्ट आए कुछ नहीं आए, आपका सिलेबस ही नहीं पूरा हुआ था, आपका सिलेबस ही नहीं पूरा हुआ था। इतने भगदड़ में आपका था सिलेबस, भाई कराओ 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 सिलेबस। और आप भी जानते हो आपने उन दिनों में एग्जाम के टाइम पे क्या पेन लिया था, वो मैं समझ सकता हूँ, और आपसे बेहतर तो वैसे कोई नहीं समझ सकता कि सब कुछ करे जा रहे हैं करे जा रहे हैं तब भी समझ में नहीं आ रहा, और पेपर में भी टफ टफ पेपर आ रहे हैं, तो वो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम थी, तो इसलिए हम अभी से लेके चलेंगे।
एफएम का स्टार्ट करूंगा। सर फी भी बता दीजिए। देखिए यूट्यूब पे भी एफएम की क्लासेस डलेंगी, जो बच्चे यूट्यूब पे मेरे से पढ़ते हैं, जो फाइनेंशियली साउंड नहीं है इतने, यूट्यूब पे क्लासेस आएंगी। फ़र्क रहेगा दोनों में कि यूट्यूब पे लाइव क्लासेस नहीं आएंगे, एप्लीकेशन पे सारी क्लासेस लाइव होगी, वहाँ पे डाउट पूछ सकते हो, पर्सनली फ़ोन पे पूछ सकते हो, सारे ऑप्शंस वहाँ पे अवेलेबल होता है और सारे नोट्स अवेलेबल होते हैं, इंस्टेंट वहाँ पे सारी चीज़ें हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे फीस क्या होगी सर? आपका जो फीस है एफएम जो है एक हमारा मान के चलते हैं program के अंदर भी एफएम और आपका, तो आपकी फीस ज़्यादा नहीं, एट डबल नाइन रुपीज़ रहेगी, पूरे कोर्स की फीस रहने वाली है ये एट डबल नाइन रुपीज़ पूरे कोर्स, मतलब एफएम की पाँच महीने की फीस है ये आठ सौ निन्यानवे रुपये, जिसके अंदर आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी और जो भी लाइव क्लास होगी वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी आपको मिलेगा। रजिस्ट्रेशन जो है बीस से क्लास स्टार्ट है, कल से रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा, आप सभी को लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, वहां पे जाके कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। इसके अंदर मैनेजमेंट अकाउंटिंग की भी मैं क्लास स्टार्ट करने जा रहा हूं, ये मैं स्टार्ट करूंगा लगभग लगभग पच्चीस से पच्चीस से मैं मैनेजमेंट अकाउंट का स्टार्ट करने वाला हूं। और मैनेजमेंट अकाउंटिंग के अंदर जो है टाइमिंग क्या रहेगी सर? टाइमिंग रहेगी आपकी अगेन ये मॉर्निंग की सेवन थर्टी। सर मॉर्निंग की सेवन थर्टी तो आपने एक बोला, एक दिन मैनेजमेंट अकाउंट, एक दिन फाइनेंशियल मैनेजमेंट, एक दिन मैनेजमेंट अकाउंट, एक दिन फाइनेंशियल मैनेजमेंट, सारे नोट्स सब कुछ। एफएम का इनफैक्ट मैं बुक्स भी लिख रहा हूं तो एफएम के तो नोट्स मेरे ही मिलेंगे, हार्ड कॉपी भी आपको अवेलेबल हो जाएगा बहुत जल्दी, पूरी कोशिश है कि हार्ड कॉपी भी आपको दी जाए इसके अंदर नोट्स के, ठीक है। तो ये यहाँ पे सारा क्राइटेरिया है। अब देखते हैं सर, सर अगर ये क्राइटेरिया है तो साढ़े सात बजे ये क्लास लोगे, इसका फीस स्ट्रक्चर क्या रहेगा जी? इसका फीस स्ट्रक्चर रहेगा अगेन एट डबल नाइन रुपीज़, कोई ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, पूरे कोर्स का फीस रहेगा। आप अठारह सौ रुपये दीजिए, अठारह सौ रुपये में आपके पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाना है। लाइव क्लास, जो बच्चे कहते हैं सर आप तो यूट्यूब पे आए हो अपने क्लास का प्रमोशन करने, तो यूट्यूब पे भी सारी क्लासेस लगेंगी, वो आप फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे क्लास ले सकते हैं। फ़र्क ये रहेगा यूट्यूब पे थोड़ा कन्वर्ट होने के बाद, वीडियो एडिटिंग होने के बाद फिर बाद में डलता है, डिले होगा, और नोट्स वगैरह का वहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है तो वहाँ डिले होता है, वहाँ पे लाइव क्लासेस होती है, क्वेरी पूछ सकते हो, बस इतना फ़र्क रहने वाला है। मैं वो सारी बातें मैंने पहले बता दी है, तो कोई बच्चा अपने दिल पे ना ले, जो सोच रहा है भाई अपनी क्लास को प्रमोशन कर रहे हैं सर इस तरीके से कर रहे हैं, तो मैं यूट्यूब पे भी सारी क्लासेस डालूंगा। लेकिन यूट्यूब का तो देखो लाइव क्लासेस तो यूट्यूब पे मेरे से मतलब कि थोड़ा पॉसिबल नहीं है, तो यूट्यूब पे लाइव क्लासेस होती है, लेकिन फिर मैं एप्लीकेशन पे एक कैमरा ना, मैं सिंपल बताऊं तो एक कैमरे को एक ही जगह ऑक्यूपाई कर सकता हूं मैं, या तो मैं कर सकता हूं एप्लीकेशन में या कर सकता हूं मैं यूट्यूब पे। तो मैं एप्लीकेशन पे जो बच्चे पेमेंट कर रहे हैं तो मैं वहाँ को ऑक्यूपाई कर लेते हैं, उनको कन्वर्ट करके फिर मैं यूट्यूब पे डालता हूँ। यूट्यूब के लिए कोई टाइमिंग नहीं है, कभी भी वीडियो आ सकती है। मेरी कोशिश रहेगी डे में एक वीडियो तो आ जाए, और बाकी वहाँ के लिए प्रॉपर टाइमिंग है, जिससे आप बिल्कुल जैसे हम बात कर रहे हैं ना, आपके पास सारे ऑप्शन होते हैं चैट के, सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, वीडियो डाउनलोड कर सकते हो, अनलिमिटेड टाइम लैपटॉप में देख सकते हो, कहीं भी कैसे भी एक्सेस कर सकते हो आप वीडियो को।
उसके अंदर ये फीचर्स होते हैं, नोट्स मिल जाते हैं आपको, उसके अंदर हार्ड कॉपी का भी प्रोविज़न है, हार्ड कॉपी भी प्रोवाइड की जाएगी सारे नोट्स की। तो वहाँ पे टेन ईयर के सारे क्वेश्चंस मैंने रिकॉर्ड कर दिए हैं। इतने दिन छुट्टी था तो मैं यही कर रहा था, जितने भी टेन ईयर के क्वेश्चन है टोटल रिकॉर्ड करके ऑलरेडी एप्लीकेशन में डाल दिया मैंने, टोटल विद कॉन्सेप्ट आपके टेन ईयर के। तो टेन ईयर तो देखो पहले ही डल चुका है, जो रिवीजन में आपको हेल्प मिलेगा। बाकी बुक्स जो मैं बना रहा हूँ उसकी मैं क्लासेस उसके अकॉर्डिंग लूंगा, ठीक है। तो बस आपको यही बताना था। Thank you so much video देखने के लिए। like करिए, शेयर करिए, ज़्यादा डिटेल सारा डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बीस तारीख से। जिन बच्चों को एनरोल होना है वो फटाफट एनरोल कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे लिमिटेड सीट रखूँगा मैं, ज़्यादा बच्चे नहीं रखता बैच के अंदर, क्योंकि रीज़न ऐसा रहता है कि सबका रिप्लाई करना, अगर मैं आपसे पैसे ले रहा हूँ और फिर मैं आपके रिप्लाई ना करूँ तो मेरी एक क्या होता है कि जो मैंने प्रॉमिस किया वो कहीं ना कहीं ब्रेक हो रहा है। तो मैं कम ही बच्चे रखूँगा, जल्दी से जल्दी अपना रजिस्ट्रेशन कर लें। सर्वर का भी रहता है कि भाई ज़्यादा बच्चे अगर मैंने ले लिया, एप्लीकेशन ही चलना बंद हो गया तो क्या होगा। तो कल से रजिस्ट्रेशन ओपन है, आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। Thank you so much.